Hello अस्सलाम वालेकुम welcome back to my YouTube channel. Guys आज हम बात करते हैं क्रॉसिंग प्रोसेस की। गाइस ये सब आंडू बकरे हैं। जी गाइस ये आंडू बकरे हैं और इस समय ये क्रॉसिंग प्रोसेस पे है। हम अगर इस समय इनको कुर्बानी के लिए पालते हैं गाइस तो ये अच्छे से नहीं पलेंगे। जी बिल्कुल नहीं पलेंगे, ये आंडू बकरे हैं। अगर हमको इनको कुर्बानी पर तैयार करना है तो हमको इनको कस्सी करवाना पड़ेगा। जी गाइस एंड अगर कोई फ़ार्मिंग के लिए लेना चाहता है, बकरियों के लिए, जिनके पास goatfarming है, दस बकरियाँ, बीस बकरे तो गाइस उनके लिए ये सिरोही नस्ल के बेहतरीन बकरे हैं। लेकिन अगर आपको कुर्बानी के लिए पालना है तो गाइस आपको इनको कस्सी कराना पड़ेगा। गाइस ये आंडू बकरे हैं, प्राइस की बात के गाइस तो तीस हज़ार रुपये से चालीस हज़ार रुपये तक के बकरे हैं। हमारे पास ऐसे बकरे काफ़ी अवेलेबल है। अगर आपको भी चाहिए तो मेरा नंबर, इंस्टाग्राम आईडी सब कुछ अवेलेबल, आप मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं। रही बात गाइस क्रॉसिंग की, तो गाइस क्रॉसिंग के लिए बकरे बहुत ही शानदार बकरे गाइस। आप अपने goatfarming में इन बकरों का काफ़ी अच्छे से उपयोग कर सकते हैं। जिनके पास फार्मिंग बकरी है वो हमसे कांटेक्ट कर सकती है। हमारे पास ऐसे काफ़ी वैरायटी के बकरे हैं। आपको सिरोही नस्ल के गाइस, ये सिरोही नस्ल के बकरे हैं। बाकी हमारे पास सोजत, टोंक नस्ल, काफ़ी वैरायटी मिल जाएगी। आपको जो चाहिए, जैसा चाहिए वैसा जानवर मिल जाएगा। गाइस मोस्ट इम्पोर्टेंट बात, सब्सक्राइब लाइक ज़रूर करें।